Hello guys, global online classes पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Madurai Kamaraj University. यहाँ पर पीएचडी एडमिशन के लिए आवेदन पत्र मांगे गए हैं। सब कुछ जानकारी लेंगे हम। यहाँ पर फिफ्टी वन सब्जेक्ट से आवेदन पत्र मांगे गए हैं और सीट भी मैक्सिमम सीट है यहाँ पर अल्स फैकल्टी के लिए। कंप्लीट डिटेल देखेंगे हम। यहाँ पर पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आपका एडमिशन होगा और आपका नेट नहीं भी है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो और नेट है तो आप एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आ जाओगे। तो स्टूडेंट यहाँ पर ऑल इन्फॉर्मेशन देखेंगे। एक अच्छी यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी के बारे में हम बात करेंगे तो यहाँ पर ए प्लस प्लस ग्रेड वाली यूनिवर्सिटी है, ए प्लस प्लस ग्रेड है इसका, अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप यहाँ से पीएचडी कर सकते हो। तो चलते हैं हम ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप भी विजिट कर सकते हो। और कहाँ से लॉगिन वगैरह करना है आपको, यानी कहाँ से एप्लीकेशन करना है और वेबसाइट वगैरह हम लास्ट में देखेंगे, पहले तो इसका डिटेल देख लेंगे। देखिए यहाँ पर 2024-25 के लिए प्रोग्राम के लिए full time and part time में एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, यानी पीएचडी एडमिशन के लिए फुल टाइम पार्ट टाइम यहाँ पर आप कर सकते हो पीएचडी पीएचडी। तो स्टूडेंट यहाँ पर आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट बहुत सारे सब्जेक्ट से, और इक्यावन सब्जेक्ट है पूरे। यहाँ पर आपका एडमिशन जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद ही होगा। और यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो दो हज़ार रुपये फ़ीस है जनरल कैटेगरी के लिए और S C S T candidate के लिए हज़ार रुपये फ़ीस है। और जस्ट वेट स्टूडेंट, यहाँ पर उसके बाद हम सब्जेक्ट देखेंगे। सब्जेक्ट यहाँ पर आप देख लीजिएगा, अगर मैं सब सब्जेक्ट आपको पढ़कर बताऊंगा तो और टाइम जाएगा अपना। देखिए यहाँ पर सभी subject science faculty, humanities faculty, उसके बाद जो आर्ट्स से आते हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, ये सभी से यहाँ पर आपके सब्जेक्ट दिए हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पर। तो स्टूडेंट ये सब्जेक्ट है, पूरे 51 सब्जेक्ट से आपको आवेदन पत्र मांगे गए हैं। उसके बाद हम इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लेंगे। देखिए यहाँ पर एस सी एस टी के लिए हज़ार रुपये और जनरल के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए जो है रजिस्ट्रेशन फ़ीस है। उसके बाद ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो पोर्टल अभी ओपन ओपन नहीं हुआ है, will be notified on the university website. तो यहाँ पर एप्लीकेशन का लास्ट डेट भी नहीं दिया है और टेस्ट जो है एंट्रेंस टेस्ट वो भी यहाँ पर जो है अभी नोटिफाई नहीं है, हुआ है, तो वो भी नोटिफाई हो जाएगा। आपका पैटर्न क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न देखिए यहाँ पर हंड्रेड मार्क के लिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा। फर्स्ट पेपर रहेगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप यानी MCQ type, research aptitude, English comprehension, logical and general reasoning. उसके बाद पार्ट टू रहेगा आपका जो सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट से आपको यानी उस सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे फिफ्टी परसेंट। और यहाँ पर पीजी स्टैंडर्ड जो होता है, पीजी में पोस्ट ग्रेजुएशन में जो होता है आपका सिलेबस, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है इसका सिलेबस है पेपर सेकंड का। और पेपर फर्स्ट जो है रिसर्च मेथोडोलॉजी, एप्टीट्यूड वगैरह जो है, ये पूरा ग्लोबल ऑनलाइन ने यहाँ पर complete course लॉन्च किया है। रिसर्च मेथोडोलॉजी और रीजनिंग वगैरह इसमें सब कुछ आ जाता है। तो देखिए यहाँ पर अगर ये course आप आप लेते हो तो आपका फिफ्टी परसेंट यहाँ से ही कवर हो जाएगा। यहाँ पर आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर मिलेंगे, हर टॉपिक पर, हर यूनिट पर यहाँ पर यहाँ पर आपको लेक्चर मिलेंगे। Ten full syllabus mock test series है, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा आपका एग्ज़ाम, तो ये बहुत फ़ायदेमंद होंगे ये आपको mock test. Then descriptive notes भी होंगे, आपको जो है पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर होगा। एमसीक्यूज क्वेश्चन बैंक दिया जाएगा और हिंदी इंग्लिश में ये स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। इसका जो फीस है ये सेवन नाइन्टी नाइन फीस है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हो, अगर आपको course को ज्वाइन करना है तो इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और फर्स्ट पेपर को ज्वाइन कीजिए, जो भी यहाँ पर इच्छुक है पीएचडी करने के लिए। हम आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं, आपको फिफ्टी फिफ्टी में से फिफ्टी मार्क्स में से आपको फोर्टी प्लस मार्क आ ही जाएंगे अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करते हो तो। Then second paper के लिए भी कोर्सेस अवेलेबल है, स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको, मैनेजमेंट, इकोनॉमिक्स, कंप्यूटर साइंस, ये जितने भी सब्जेक्ट दिख रहे हैं ये सभी सब्जेक्ट से यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। इसका जो फीस है ये ट्रिपल नाइन फीस है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और course को दोनों दोनों भी आप course ज्वाइन करते हो तो आपको डिस्काउंट दिया जाएगा, इस एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। तो इस नंबर पर जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए और आपके प्रिपरेशन को स्टार्ट कीजिए course को ज्वाइन करके। तो स्टूडेंट हम दूसरी भी इंफॉर्मेशन देख लेंगे। यहाँ पर आपका सेकेंड पेपर का जो है पीजी के स्टैंडर्ड का, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा, मैंने आपको बता दिया। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह हम देख लेंगे, ये पूरे सब्जेक्ट है। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा आपका, देखिए आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए, मास्टर डिग्री होना चाहिए और बैचलर भी रहा तब, यानी बैचलर डिग्री भी रहा तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। मास्टर मास्टर डिग्री में आपको जो है 55% होना चाहिए, जो जनरल कैटेगरी के होते हैं, ओपन कैटेगरी में जो आते हैं उनके लिए। और 55% में से 5% रिलैक्सेशन होता है S C S T category के लिए, ओ बी सी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन होता है, यानी 50% भी रहा तो वो अप्लाई कर सकते हैं। और बैचलर डिग्री जो है, बैचलर डिग्री वालों के लिए 75% होना चाहिए। तो ये रहता है कैटेगरी।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये हो गया आपका eligibility criteria for Indian nationals. उसके बाद university shall admitted PhD student through online test, यानी ऑनलाइन टेस्ट के थ्रू ही आपका एडमिशन यहाँ पर होगा। पार्ट टाइम फुल टाइम में आप यहाँ पर एडमिशन कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट आपका एग्ज़ाम हो, होने के बाद यहाँ पर आपको जो है <clears throat> इंटरव्यू के लिए बोला जाए बुलाया जाएगा और आपको हंड्रेड में से फिफ्टी परसेंट आपको जो है लाना होगा पास आउट के लिए। एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका पास होंगे जब आपको फिफ्टी मार्क पड़ते हैं, फिफ्टी परसेंट आपको मार्क पड़ते हैं उसमें, तो आप क्वालिफाइड हो जाओगे इंटरव्यू के लिए। और फाइव परसेंट रिलैक्सेशन होता है एस सी एस टी के लिए, ओ बी सी कैटेगरी के लिए और डिफरेंटली एबल कैटेगरी के लिए। यानी फोर्टी फाइव भी अगर आपको मार्क रहे तब भी आप यहाँ पर अप्लाई यानी आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और सेवेंटी परसेंट इसका वेटेज रहेगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, थर्टी परसेंट उसको वेटेज रहेगा। तो ये रहेगा आपका एग्ज़ाम का क्राइटेरिया। उसके बाद <clears throat> एंट्रेंस टेस्ट का जो सेंटर है ये ओनली मदुराई में ही एग्ज़ाम होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर फिफ्टी परसेंट आपको रिसर्च से पूछा जाएगा, रिसर्च एप्टीट्यूड, और सेकंड के लिए आपका जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कंसर्न, जैसे कि मेरा मैनेजमेंट है तो मुझको मैनेजमेंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता दी है, इंटरव्यू वगैरह होगा। एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में जो स्टूडेंट आते हैं उनके लिए यहाँ पर जो है exemption, the following candidate exempted for appearing for the entrance examination and interview and they may be directly admitted into the PhD admission. तो यहाँ पर <clears throat> देखिए जूनियर सीनियर रिसर्च फेलोशिप भी यहाँ पर जो है आपको मिलेगा। इसके बाद यानी ये जो जूनियर सीनियर रिसर्च फेलोशिप जिसको मिलता है उसके लिए डायरेक्टली ये एडमिशन हो जाएगा, उनका सिलेक्शन रहेगा डायरेक्ट इंटरव्यू के बाद। फुल टाइम पार्ट टाइम का उनका एडमिशन का जो है यानी फुल टाइम का थ्री थ्री ईयर मिनिमम जो है पीएचडी प्रोग्राम का रहेगा, थ्री ईयर कोर्स वर्क वगैरह सब मिलाकर। फिर पार्ट टाइम के लिए यहाँ पर दिया है, पार्ट टाइम में जो भी आप यानी जहाँ पर भी आप <clears throat> वर्क वगैरह करते तो उसका पूरा आपको रजिस्ट्रेशन के वक्त वो पूरा एम्प्लॉयमेंट स्टेटस जो है respective of their employment status, यहाँ पर आपको स्टेट वो यानी कुछ देना होता है, स्टेटमेंट वगैरह देना होता है एम्प्लॉयमेंट का। उसके बाद ड्यूरेशन क्या रहेगा, थ्री थ्री ईयर मिनिमम रहता है और सिक्स ईयर आपका ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम सिक्स ईयर रहता है ड्यूरेशन। इस इस टाइम में आपका जो है एडमिशन यानी पीएचडी प्रोग्राम हो जाता है पूरा। और ये एप्लीकेशन दिया है जनरल इंस्ट्रक्शन, या अगर आपका नेट सेट गेट रहेगा तब आप एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आ जाओगे, यानी आप एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली आप एडमिशन ले सकते हो।
तो इस तरह से ये एग्जाम्प्टेड कैटेगरी का रहेगा। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर ये हमने देख लिया है आपका इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यानी सिलेबस वगैरह क्या रहेगा। तो इस तरह से ये आपका पूरा मदुराई का इन, इन, इंफॉर्मेशन हमने देख लिया है, नोटिस देख लिया है। अभी आपको कहाँ से जाना है मैं देखिए ये इन्फॉर्मेशन यहाँ से आपको Madurai Kamaraj University यहाँ से आपको मिलेगा। ये जो यूनिवर्सिटी का लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आप एग्जाम्पशन में जाओगे, रिसर्च में जाओगे तो यहाँ पर नीचे रिसर्च का ये पूरा पीएचडी एडमिशन का जो है ये पूरा खुल जाएगा। और यहाँ पर ऑनलाइन पीएचडी रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यहाँ से आप फॉर्म देख सकते हो। Then research section management, enrolment of centre is supervisor, enrolment supervisor non research centre, तो ये uh, उनके लिए है, ये आपके लिए online registration viva voce through video conference से होगा। एंट्रेंस टेस्ट एडमिशन एमफिल और पीएचडी के लिए प्रीवियस ईयर का है ये। तो इस तरह से ये पूरा डिटेल दिया है। देखिए यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। उसके बाद ये पूरा इन्फॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन इंस्ट्रक्शन जो है वो आप पढ़ लीजिए, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन पेमेंट वगैरह यहाँ से ही होगा S B I, S B I की बैंक से। तो इस तरह से ये इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप यहाँ से आकर डायरेक्टली विजिट कर सकते हो। 2004 के लिए ये एडमिशन की जो है प्रोसेस चल रहा है, तो आप यहाँ से आके देख सकते हो। थैंक यू, धन्यवाद। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझको कमेंट कीजिए, मैं आपका जो है रिप्लाई देने का पूरा कोशिश करूँगा। आपको कोई भी डाउट रहा तो आप पूछ सकते हो। यहाँ पर eligibility criteria, pattern of examination, exemption, important information, online payment, apply यहाँ से भी कर सकते हो। ये पूरा रिसर्च से रिलेटेड ही है।